Chennai में एक शतरंज संगठन चौवालीसवें अंतर्राष्ट्रीय शतरंज Olympiad की मेजबानी कर रहा है। कुछ हैरान कर देने वाले वीडियो और तस्वीरें अब viral हो गई है। मैं आपको इस दिलचस्प प्रतिस्पर्धा के बारे में बताती हूँ। शतरंज आमतौर पर एक मेज पर बैठे दो खिलाड़ियों द्वारा खेला जाता है, लेकिन ये बिल्कुल अलग था। ये 60 फीट गहरे समुद्र में खेला जा रहा था। जब तस्वीरें viral हुई तो लोगों को यकीन नहीं हुआ कि पानी के अंदर शतरंज खेला जा रहा है। Scuba diving instructor S B Aravind Tharunsri ने कहा, शतरंज भारत का अपना है और यह हमारा गौरव है। उन्होंने आगे कहा, पानी के नीचे टीम ने एक भारी शतरंज बोर्ड और शतरंज के टुकड़े का इस्तेमाल किया। राजा, घोड़ा, हाथी, रानी आदि जैसे टुकड़े थे। ये प्लास्टिक के नहीं बने थे। टुकड़ों को एक भारी सामग्री से बनाया गया था ताकि वे पानी में न धुले। खिलाड़ियों के साथ एक आधिकारिक mascot भी था जो खिलाड़ियों के साथ ही था। जैसे त्योहारों में mascot होते हैं, वैसे ही शतरंज के मैच में Thambi था। कला निर्देशक Saravanan ने Thambi का निर्माण किया, जिसका चेहरा घोड़े जैसा था। mascot सहित छह लोगों का एक समूह पानी के भीतर शतरंज खेल रहा था। वीडियो viral होने के बाद लोग इन्हें देखकर हैरान रह गए। खेल के बाद कोई कचरा नहीं छोड़ा गया था। अद्भुत। Chennai के अधिकारी अंतर्राष्ट्रीय tournament को बढ़ावा देने के लिए प्रयास कर रहे हैं, क्योंकि लोगों का झुकाव शतरंज के बजाय क्रिकेट, फुटबॉल आदि देखने की ओर अधिक होता है। इसलिए लोगों को शतरंज के प्रति प्रोत्साहित करने, जो दिमाग के विकास में मदद करता है, वे tournament को बढ़ावा दे रहे हैं। इस ब्रिज को शतरंज की बसात जैसे दिखाने के लिए काले और सफ़ेद रंग में रंगा गया है। यह प्रतियोगिता के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए किया गया है। social media पर शतरंज से जुड़ा एक डांस परफॉर्मेंस viral हो गया। प्रतिस्पर्धा के बारे में जागरूकता बनाने के लिए एक वीडियो बनाया गया था, जिसमें नर्तकियों ने हिंदू संस्कृति, समुदायों आदि के चित्रण किए था। नृत्य प्रदर्शन में शतरंज के विभिन्न टुकड़े जैसे राजा, रानी, हाथी आदि को जीवित होते और शतरंज की बिसात पर लड़ाई में शामिल होते दिखाया गया।
प्रदर्शन का वीडियो वायरल हुआ और लोगों ने इसे खूब पसंद किया।